बच्चों, आज हम देखने वाले हैं कक्षा आठवीं की हिंदी इकाई दो, पाठ छः, अंधा युग। इसमें हम देखने वाले हैं इसका प्रश्न उत्तर और प्रश्न उत्तर आपके डाइजेस्ट का है। सो चलिए देखते हैं। कृति, स्वाध्याय एवं उत्तर। तो आपको मैंने पहले भी जो क्वेश्चन आंसर का वीडियो बनाया है उसमें मैंने आपको बताया है कि पहले आपको इस तरीके से अगर गद्य है तो आपको गद्य का पैराग्राफ दिया जाएगा, पद्य है तो पद्य का, ठीक है। तो ये कविता है, पद्य दिया गया है यहाँ पे और इसी से रिलेटेड आपको क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। ओके, तो यहाँ पे देखो, होती होती होगी वधिकों की मुक्ति प्रभु के मरण से, किंतु रक्षा कैसे होगी अंधे युग से, मानव भविष्य की प्रभु के इस कायर मरण के बाद। तो फिर अश्वत्थामा बोलता है, कायर मरण मेरा था शत्रु वह, लेकिन कहूँगा मैं दिव्य शांति छाई थी उसके स्वर्ण मस्तक पर। तो यहाँ पे और भी है, वृद्ध बोले अवसान के क्षणों में प्रभु मरण नहीं है वो वो ओ व्याध मात्र रूपांतरण है, यह सबका दायित्व लिया मैंने अपने ऊपर, अपना दायित्व सौंप जाता हूँ। तो यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक, ठीक है, जो आपकी कविता का है ये दिया गया है। अब इससे रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पे आपको पूछे जाएंगे और जितना पैराग्राफ दिया गया है उसका, उसमें जो कठिन शब्द है उसका अर्थ, जैसे वधिक यानी वध करने वाला, मरण यानी मृत्यु, अवसान यानी समाप्ति, व्याध यानी शिकारी, रूपांतरण यानी रूप परिवर्तन, दायित्व यानी जिम्मेदारी रिस्पॉन्सिबिलिटी, निष्क्रिय यानी इनएक्टिव हो जाना, जो कोई काम न करता हो, आत्मघात यानी आत्महत्या करने वाला, विलगित यानी शिथिल, एकदम ढीला पड़ जाना। अब जितना पैराग्राफ था उससे ही रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाएगा। प्रभु ने इनका दायित्व लिया है, किसका किसका लिया है उसका उत्तर हम देखेंगे। अंधे युग में प्रभु का एक अंश, इसमें भी दो आपको आंसर लिखना है। तो देखो, और तीसरा है कविता में प्रयुक्त पात्र, तीन पात्र आपको पता है कौन कौन से हैं, उनका भी लिखना है। किसने कहा लिखिए, ये तीनों ये तीनों लाइन किसने कही है वो लिखना है हमें। किंतु रक्षा कैसे होगी अंधे युग में, दिव्य शांति छाई थी उसके स्वर्ण मस्तक पर, बोले अवसान के क्षणों में प्रभु मरण नहीं है ओ व्याध। तो इन सब का उत्तर हमें यहाँ पे देखने को मिला है। प्रभु ने इनका दायित्व लिया है, युयुत्सु अश्वत्थामा का। अंधे युग में प्रभु का एक अंश, निष्क्रिय आत्मघाती। कविता में प्रयुक्त पात्र युयुत्सु, अश्वत्थामा, वृद्ध। तो यहाँ पे देखो ये लाइन किसने कही है, देख पा रहे हो आप इसका आंसर, जो हमने नीचे क्वेश्चंस देखे थे उन सब का आंसर यहाँ पे है। तो इस तरीके से ही क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछा जाएगा और यही पैटर्न आगे भी रहेगा नाइन टेंथ का भी, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं पद्यांश में प्रयुक्त भाववाचक संज्ञा ढूंढकर लिखो। पद्यांश किस किस पद्यांश की बात की जा रही है, तो यही जो दिया गया है आपको उसी से रिलेटेड यहाँ पे आपको संज्ञा ढूंढ कर लिखना है। चार दिया गया है तो चार संज्ञा आपको ढूंढ के लिखना है। तो देखो यहाँ पे संज्ञा में क्या क्या दिया गया है, तो मुक्ति, मरण, रक्षा, भविष्य, ये चारों उसके आंसर हैं।
पद्यांश में प्रयुक्त एक शब्द के लिए शब्द समूह लिखिए। एक शब्द के लिए क्या बोला गया है? एक शब्द के लिए शब्द समूह लिखिए। जैसे निष्क्रिय, तो निष्क्रिय मतलब क्या होगा? जो कोई काम न करता हो, ठीक है। तो ऐसे कभी-कभी आपको कैसे क्वेश्चन पूछेगा, जहाँ ये पूछेगा, ये वाला पूछेगा कि निम्नलिखित प्रयुक्त शब्द समूह के लिए एक शब्द में उत्तर लिखिए, तो आपको ऐसे लिखना पड़ेगा। लेकिन जब यहाँ पे बोला गया है प्रयुक्त शब्द के लिए, प्रयुक्त इस एक शब्द के लिए पूरा शब्द समूह लिखिए, तो आपको ऐसे लिखना पड़ेगा, ठीक है। और अगर दिया जाएगा कि इस शब्द समूह के लिए एक शब्द में उत्तर लिखिए, तो ऐसा दिया जाएगा क्वेश्चन और उत्तर बताना पड़ेगा आपको ऐसा, ठीक है। अब देखो ये क्या है, दूसरा आत्मघाती, तो इसका शब्द समूह क्या होगा? अपने हाथों अपने को मार डालने वाला, ठीक है, अपने को, खुद को मतलब मार डालना, आत्मघाती। अब दूसरा देखो यहाँ पे, निष्क्रियता मनुष्य की शत्रु है विषय पर अपने विचार लिखिए। तो अपने विचार लिखने हैं इस पे, ठीक है, आपको अपने विचार लिखने हैं। तो यहाँ पे दिया हुआ निष्क्रियता मतलब कि कुछ काम धंधा न करना, एकदम इनएक्टिव हो जाना, एकदम लेजीनेस कह सकते हैं वो। तो उसके कारण क्या होता है वो, ये आपको यहाँ पे देखो, निष्क्रियता मनुष्य की शत्रु है। यह एक ऐसा अवगुण है जिसके कारण मनुष्य अपने वर्तमान और भविष्य दोनों को नष्ट कर लेता है। ये तो सही बात है, है ना। और इसमें कठिन शब्द है, जैसे लोग अपनी असफलता के लिए अक्सर भाग्य या ग्रह दशा को दोष दिया करते हैं कि मेरा ग्रह अच्छा नहीं चल रहा है, ठीक है, और मेरा लक ही खराब है, भाग्य नहीं साथ दे रहा है। तो ये अप, अपनी असफलता का कारण वो भाग्य और ग्रह दशा को दोष बताते हैं, जबकि वास्तविकता तो क्या है, रियलिटी क्या है कि वे आगे बढ़ने का समय सभी के पास आता है, लेकिन जो लोग अपने ज्ञान यानी नॉलेज, विवेक यानी समझ बूझ, ठीक है, अपने दिमाग से, अपने दिल से, मतलब क्या सही क्या गलत है, उसको बोलते हैं विवेक। विवेक के बल पर उस समय का लाभ उठा लेते हैं, उनका जीवन बन जाता है। जीवन में अगर हम कंटिन्यू, निरंतर यानी कंटिन्यू लगातार सक्रिय रहने से मनुष्य के तन और मन में स्फूर्ति बनी रहती, ऊर्जा रहती है। अतः हमें चाहिए कि निष्क्रियता त्यागने में तनिक भी देरी ना करें। बहुत ही अच्छी बात कही गई है। अब देखो पद्यांश एक का हमने देख लिया था, कई सारा क्वेश्चन था और उसी से रिलेटेड आपने जैसे क्वेश्चन देखा वैसे ही आएगा। उसके बाद एक आएगा आपको स्वमत देने के लिए। अब दूसरा देखो ऐसा है, ये पेज आपको दिया गया है page number thirty nine to forty में ये पैराग्राफ है। अब इसी से रिलेटेड क्वेश्चन आएगा, इसी से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, देखते हैं हम, यहाँ से यहाँ तक है ये पूरा।
ठीक है। अब शब्दार्थ देखिए, इसका जो मीनिंग है, कठिन शब्द जो पैराग्राफ दिया गया है उसी से रिलेटेड यहाँ पर यहाँ पे आपको शब्दार्थ दिए गए हैं। कठिन शब्द का मीनिंग, अतिक्रमण यानी उल्लंघन करना, किसी चीज़ की कह सकते हैं उल्लंघन करना मतलब रूल तोड़ना कैसे होता है, ठीक है वो। और वृत्त यानी तो आपको पता ही है, एक तो गोला होता है और यहाँ पे मतलब है चरित्र। नूतन का मतलब नया, न्यू। सृजन यानी निर्माण करना, ठीक है, नया निर्माण। ध्वंस यानी विनाश, विध्वंस कहते हैं ना। मर्यादा युक्त यानी सीमा में बंधा हुआ, एक लिमिट में रहना। आचरण यानी व्यवहार, चाल चलन, ठीक है। और ये तो आपको पता है, निर्भयता यानी डर, निडरता। सक्रिय, फुर्तीला, क्रियायुक्त। विकृत यानी कुरूप, बिगड़ा हुआ, विकृत हो जाना, बिगड़ जाना किसी चीज़ का, कुरूप। बर्बर यानी बहुत ही हिंसक यानी नॉन वायलेंस आप समझ सकते हैं। आत्मघात, आत्मघाती, आत्महत्या करने वाला जो सुसाइड कर लेते हैं। अनास्थामय जिसमें श्रद्धा भावना हो, आस्था आप समझ सकते हो जिसमें श्रद्धा होती है, विश्वास होता है भगवान के लिए, किसी भी चीज़ के लिए। अनास्थामय यानी जिसमें श्रद्धा का भाव ना हो। सार्थकता यानी कि उसकी उपयोगिता, ठीक है, यूज़फुल है कि नहीं है वो चीज़। अश्वत्थामा के अनुसार नए अर्थ में व्यक्ति, चार बताने हैं आपको, वो हम देखेंगे आगे। क्वेश्चन और देख लेते हैं। कविता की पंक्तियों को उचित क्रमानुसार लिखकर प्रवाह तख्ता पूर्ण कीजिए। पहले कौन सी लाइन आएगी, तो वो है, तो इसका आंसर देखते हैं हम। एक यहाँ पे है, पद्यांश में इस अर्थ में आए शब्द विनाश, ये इसका अर्थ क्या होगा, तो देखते हैं अभी यहाँ पे सीधा हम। जो पहला क्वेश्चन था ये देखिए यहाँ पे है, दूसरे का ये रहा ऑर्डर में पहले कौन सी लाइन आएगी। उसके बाद यहाँ पे देखिए जो तीसरा क्वेश्चन था, विनाश का ध्वंस, निर्माण का सृजन होता है मीनिंग ये, और इसका जो आया है, जो आपके आपके बुक में जो दिया गया है, क्या पूछा गया है यहाँ पे, पद्यांश में इस अर्थ में आए शब्द। अर्थ तो ये होगा, लेकिन इसका अर्थ ये भी होता है, लेकिन किताब में आपके क्या है, आपके लेसन में क्या है, ये सब है, तो वो आपको देखना है, ये है, ठीक है, याद करना है आपको। अब जो पद्यांश सेकंड वाला जो था उसमें जो भी विशेषण आया है, आपको कुछ भी पूछा जा सकता है, विशेषण पूछा जा सकता है, ठीक है, संज्ञा, सर्वनाम कुछ भी पूछ सकते हैं, प्रत्यय, ये सारी चीज़ें भी, प्रत्यय नहीं, आपको विशेषण, क्रिया विशेषण, ये सारी चीज़ें ग्रामर से रिलेटेड चीज़ें पूछ सकते हैं पद्यांश में। तो दो लिखना है आपको।
और पद्यांश में प्रयुक्त प्रत्यययुक्त शब्द, ये देखो यहाँ पे वो भी दिया है, प्रत्यय, उपसर्ग, ये भी जो प्रत्यययुक्त शब्द हैं या उपसर्ग युक्त शब्द हैं वो भी पूछ सकते हैं। और यहाँ पे बोला गया है मूल शब्द और प्रत्यय को अलग करके लिखिए, सिर्फ ढूंढ के बताना नहीं है, उसको ढूंढना भी है और उसको आपको अलग करके बताना है, तो उसको दो करना है, दोनों का दो दो। यहाँ पे देखिए पहला का उत्तर है नूतन, दूसरे का है जीवित। यहाँ पे देखिए इसका दो आया है विशेषण, पहला है नूतन, दूसरा है जीवित, ये दोनों विशेषण है। विशेषण आपने पढ़ा ही होगा व्याकरण में। सो यहाँ पे देख लीजिए। और यहाँ पे देखिए सार्थकता, तो यहाँ पे सार्थक एक शब्द है, मूल शब्द है, ता लगा के उसमें एक शब्द बना दिया, सार्थकता हो गया ये। तो अनास्था में, तो अनास्था एक हुआ, मैं प्रत्यय हुआ, तो मैं को अलग कर दिया। यहाँ पे देखो आप डिफरेंट किया, मतलब कि यहाँ पे अलग किया है दोनों को, मूल शब्द यहाँ पे लिख दिया और उसमें जो प्रत्यय जुड़ा हुआ है वो यहाँ पे। कृति नंबर तीन यहाँ पे दिया गया है भावार्थ स्वमति अभिव्यक्ति, जो भाव, जो पद, पद्यांश दिया गया था उसी से रिलेटेड यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है। मनुष्य का भविष्य उसके हाथों में है, इस विषय पर अपने विचार लिखिए। तो यहाँ पे लिखा गया है, बहुत ही अच्छा यहाँ पे है। चलिए आगे देखते हैं व्याकरण और भाषा ज्ञान। पाठों में आए मुहावरे का अर्थ लिखकर उस, उनका अपने स्वतंत्र वाक्यों में प्रयोग कीजिए। तो मुहावरा यहाँ पे है पारावार न रहना, सीमा न रहना किसी चीज़ का मतलब। देखो मतलब किसी चीज़ का कहते हैं कि इतनी खुशी का ठिकाना न रहना, सीमा न रहना। तो यहाँ पे दिया गया है उसकी प्रसन्नता का पारावार न रहा। और यहाँ पे एक सेंटेंस भी बनाया गया है इस मुहावरे पे, वाक्य के प्रयोग किया गया है। सिर खपाना यानी बहुत बुद्धि लगाना, ठीक है। घंटों सिर खपाने के बाद भी समस्या का हल नहीं निकला। गर्व में चूर होना यानी घमंड करना। व्यापार में थोड़ी सफलता क्या मिली, जयराज गर्व में चूर होने लगा, ये वाक्य है। घोड़े बेचकर सोना यानी निश्चिंत होकर सोना। परीक्षा समाप्त होने पर अभिनव घोड़े बेचकर सो रहा है। आंखों से ओझल होना, ये गायब हो जाना, यहाँ पे देखो इसका वाक्य प्रयोग है। हाथ बटाना, सहायता करना, उसका वाक्य प्रयोग है, आप देख सकते हो सबका यहाँ पे है। उपयोजित लेखन, ये इम्पोर्टेंट है आपके लिए।
मुद्दे दिए जाते हैं आपको इस तरीके से और फिर आपको उसी से रिलेटेड कहानी लिखना होता है। तो ये कहानी लिखी हुई है, यहाँ से आप देख सकते हो ये पूरा। आपको चाहिए तो आप स्क्रीनशॉट ले लो इसको, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप। अब यहाँ पे देखिए, कर्म ही पूजा है विषय पर अपने विचार सौ शब्दों में लिखिए। एक निबंध की तरह हो गया है ये, तो सौ शब्दों में आपको लिखना है, आ सकता है एग्ज़ाम में आपको, तो इम्पोर्टेंट है, ठीक है। कोई डाउट रहे तो कमेंट सेक्शन में पूछिए, चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए, वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप चाहते हैं कि मैं और ज़्यादा एक्सप्लेन करूं तो आप मुझे कमेंट में बताइए कि और ज़्यादा एक्सप्लेन कीजिए अच्छे से, या फिर आपको समझ में आ रहा है जैसे मैं बता रही हूँ तो फिर आप ठीक है, फिर उसके बाद फिर कोई बात ही नहीं है। और अगर आपको मतलब अगर आपको वीडियो सही लग रहा है या फिर जैसे कि सीधा सीधा मैं आपको बस ऐसे बता दूँ, फ़ोटो आप ले लो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, तो अगर आपको वैसे भी चाहिए तो आप मुझे बता सकते हो कि आपके लिए कैसा सही है, मैं समझा दे रही हूँ वो, या फिर आपको जस्ट फ़ोटो लेना है या और डिटेल में समझाऊँ, जो भी है जो आपको चाहिए, जैसा वीडियो चाहिए वैसा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, ओके, ताकि आपके लिए सही पड़े जो वैसा ही मैं आपके लिए वीडियो प्रोवाइड कराऊँ, ओके।